दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जो है father of computer. देखो, जब से आप Computer पढ़ रहे हो आपने ये वाला टर्म जरूर सुना होगा कि father of computer Charles Babbage को कहा जाता है। लेकिन सवाल ये आता है कि उन्हें father of computer क्यों बोला जाता है? कहीं आप ये तो नहीं सोचते कि आज जो Computer आप यूज कर रहे हो, यानी कि जो आप पर्सनल Computer चलाते हो, वो charles babbage ने बनाया? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। पर्सनल Computer किसी और ने बनाया और जो father of computer Charles Babbage, उन्हें किसी और रीजन की वजह से father of computer कहा जाता है। तो वो रीजन क्या है, आज के इस वीडियो में हम इन टॉपिक्स को बड़े ही अच्छे से समझने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप बिल्कुल मत करना। मेरा नाम है राहुल और शुरू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों, सबसे पहले हम ये समझे father of computer कौन है। इससे पहले आप ये समझो कि एक्चुअल में Computer होता क्या है। मतलब Computer जो वर्ड हम यूज करते हैं उसका एक सेंस क्या निकलता है। Computer का सिर्फ एक ही मतलब है, वो है इनपुट प्रोसेस आउटपुट। आसान भाषा में जो आपका कैलकुलेटर है वो भी एक Computer ही है। क्यों? क्योंकि अगर आप उसमें कोई भी इनपुट दे रहे हो, मतलब कोई भी इनपुट आप फीड कर रहे हो कि टेन प्लस फाइव, तो एक इनपुट दिया आपने, जो कम, जो कैलकुलेटर का एल्गोरिथम है उसने उसको क्या किया, ट्रांजेक्ट किया और आपको एक आउटपुट रिप्रेजेंट किया। तो इनपुट प्रोसेस आउटपुट यही होता है एक्चुअल में Computer. तो पहले जो Computer की अगर आप हिस्ट्री देखोगे तो जो कैलकुलेशन डिवाइसेस हैं जैसे अबैकस, पैस्कलिन, वही आपको उनके लिस्ट में नजर आएंगे। तो बेसिकली जो Computer होता है उसका सीधा ये मतलब होता है इनपुट प्रोसेस आउटपुट। इतना क्लियर हुआ। अब यहाँ पे जो टर्म आती है कि father of computer Charles Babbage को क्यों कहा जाता है। देखो, charles babbage एक ग्रेट मैथमेटिशियन थे, वो ब्रिटिश से थे और वो एक ग्रेट मैथमेटिशियन थे। उन्होंने दो इंपॉर्टेंट इन्वेंशन किए थे, एक था difference engine और दूसरा था analytical engine. सबसे पहले आप समझो difference engine क्या करता था। difference engine की मदद से आप एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मैथमेटिकल इक्वेशन या फिर जो पॉलिनोमियल है उन्हें सॉल्व कर सकते थे। मतलब वही चीज हो रही है कि आप मशीन में कोई भी इनकोड कर रहे हो, कोई इनपुट दे रहे हो और उसके बिहाफ पे प्रोसेस होके आपको एक आउटपुट जो कि रिजल्ट है वो आपको मिल रहा है। क्लियर हो रहा है? तो पहली कंप्यूटिंग तो वो थी, लेकिन यहाँ पे क्या था कि हमें कोई भी आउटपुट फॉर्म नहीं मिल रहा था। जैसे पेपर पे हमें कोई आउटपुट कैसे मिलता है, या तो डिस्प्ले पे मिले या फिर पेपर पे मिले, प्रिंटर के थ्रू या फिर मॉनिटर के थ्रू। क्लियर हो रहा है? तो यहाँ पे क्या किया कि उन्होंने इस बारे में बहुत ज्यादा सोचा और लगभग 1834 में उन्होंने दूसरा difference engine 2, जिसे बाद में analytical engine बोला गया, उसको बनाने का सोचा। उन्होंने काफी टाइम दिया, लगभग काफी समय उन्होंने उस पर रिसर्च की और काफी टाइम बाद उन्होंने उसका डिजाइन भी तैयार कर लिया। लेकिन हुआ क्या कि जो गवर्नमेंट थी वो उतना ज्यादा इन्वेस्ट नहीं करना चाहती थी उस जो भी वो बनाना चाहते थे analytical engine उस पर, जिसकी वजह से उसे रोक दिया गया।
उनकी डेथ के बाद, जो कि 1871 में उनकी डेथ हो गई थी, तो उनकी डेथ के बाद रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस ने उनकी जो डिजाइन थे, जो उन्होंने डिजाइन छोड़ा था analytical engine का, उस पर रिसर्च की और काफी रिसर्च करने के बाद उन्होंने वो मॉड्यूल तैयार किया। पहले भी गवर्नमेंट को ये मिथ था कि ये जो हम बनाएंगे इसमें पहली बात तो एक्सपेंस बहुत आएगा और क्या पता उसके बाद भी ये वर्क करे या ना करे। तो फिर भी रिसर्चर्स ने और जितने भी मतलब वहां पे साइंटिस्ट थे उन्होंने उस चीज को मिलकर बनाया और उसके बाद वो चीज वर्क की। लगभग 1991 में जो साइंस म्यूजियम है वहां पे इसको अभी भी स्टेबलाइज किया गया है। अगर वहां पे कोई भी अभी जाता है तो वहां पे ये जो मशीन है वो मिलती है। और वहां पर क्या है कि आप कोई भी मैथमेटिकल एक्शन, चाहे वो एडिशन हो, सब्ट्रैक्शन हो, पॉलिनोमियल हो, आप उसे सॉल्व करते हैं और वो प्रिंटेड फॉर्म में आपको जो रिजल्ट है वो वहां पे रिप्रेजेंट करता है। यहाँ पे पंच कार्ड का यूज किया गया था जो हमारा जो रिजल्ट है उसे प्रिंट करने के लिए, और इसी कॉन्सेप्ट की वजह से जो उन्होंने analytical engine का कॉन्सेप्ट दिया था charles babbage ने, इसी की वजह से उन्हें father of computer कहा जाता है। ये पहला जनरल पर्पस computer था। क्यों? क्योंकि ये इनपुट भी ले रहा था, प्रोसेस भी कर रहा था और उसका जो आउटपुट है वो या तो प्रिंटेड या फिर स्क्रीन फॉर्म आप समझ लीजिए, तो प्रिंटेड फॉर्म में वो जो उसका रिजल्ट है वो यहाँ पे दे रहा था। इसी वजह से उन्हें father of computer कहा जाता है। अब एक और सवाल मैंने स्टार्टिंग में किया था कि जो आज के टाइम में हम चलाते हैं, जिसे पीसी या फिर पर्सनल computer आप बोलते हो, पर्सनल computer और डेस्कटॉप computer एक ही होता है, जिसे हम ये चीज बोलते हैं, वो किसने बनाया? तो ये बनाया था हेनरी एडवर्ड रॉबर्ट ने, जिनको शॉर्ट में ईडी रॉबर्ट भी कहा जाता है। उन्होंने जो सबसे पहली जो first personal computer था वो बनाया था एल्टियर 8800। आप अगर गूगल पे जाएं और सर्च करें तो आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी। उनकी खुद की कंपनी थी। और आपको एक और फैक्ट बताता हूं यहाँ पे कि जो ये ईडी रॉबर्ट थे वो एक डॉक्टर भी थे, एक इंजीनियर भी थे और साथ ही एक अच्छे एंटरप्रेन्योर और बिजनेसमैन थे। उन्हीं की एक कंपनी थी मिट्स, जिसमें उन्होंने ये फर्स्ट जो पर्सनल computer है वो बनाया था और इसका नाम था एल्टियर 8800। इसमें जो इंटेल का जो सीपीयू है 8080 जो प्रोसेसर सीपीयू था वो भी यूज किया गया था। आप एक बार गूगल पे जाके जरूर सर्च करें, आपको इसके बारे में पूरा स्पेसिफिकेशन मिलेगा। तो अगर आप कभी भी सर्च करोगे कि who is the father of personal computer, so वहां पे नाम आएगा ई डी रॉबर्ट, जिनका पूरा नाम है हेनरी एडवर्ड रॉबर्ट। आशा करता हूं दोस्तों ये जो जानकारी है वो आपको पसंद आई होगी। ये बहुत ही जरूरी है जानना। हमें ये जरूर बता दिया जाता है कि father of computer कौन है, लेकिन father of computer क्यों कहा जाता है? क्या हम जो computer चला रहे हैं वो उन्होंने बनाया या फिर कोई और इसके पीछे साइंस या कोई भी हिस्ट्री छिपी हुई है? आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई हो। अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करना, नहीं लगी हो तो डिसलाइक कर देना, और जैसे भी लगी हो एक कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर देना। Thank you.